आदरणीय भगवान, आपको जानकारी है भारतीय Share Market आज आमादा है तेईस हजार पांच सौ का सपोर्ट तोड़ने के लिए। ये मार्केट कमजोर क्यों है? उसका कारण है सेबी के द्वारा उठाए जा रहे आत्मघाती कदम। सेबी का मूलभूत काम होता है जनाब कि मार्केट को ग्रो करना। तो सेबी ने कहा कि FNO में 91% ट्रेडर्स लॉस खा रहे हैं, रिटेल ट्रेडर्स को घाटा हो रहा है, विदेशी निवेशक पैसा कमा रहे हैं। तो साहब FNO से रिटेल ट्रेडर्स को दूर भगाया जाए। FNO पर ताबड़तोड़ कर्व लगाई सेबी ने, एक के बाद एक। अब जल्दी ही जो FNO के कॉन्ट्रैक्ट्स हैं उनकी साइज बढ़ने वाली है। जो टर्नओवर टैक्सेस हैं, ब्रोकरेजेस वगैरह हैं, वो पहले ही बढ़ चुकी है। तो सेबी ने ये कदम तो उठा लिए और इसके बावजूद सेबी का मन नहीं भरा है। वो कह रहे हैं कि हम तो और ऐसे ही कदम उठाएंगे, रिटेल ट्रेडर को अगर नुकसान होगा तो हम उस नुकसान से रिटेल ट्रेडर को बचाएंगे। देखिए मान्यवर, सेबी ये जो करने जा रहा है उसका नुकसान सबको हो रहा है। और मान्यवर कान खोल के सुनिए, जिन रिटेल ट्रेडर्स को नुकसान से बचाने के लिए सेबी ने इतने घातक कदम उठाए, वो रिटेल ट्रेडर्स FNO से दूर नहीं हटे, उन्होंने FNO नहीं छोड़ा, उन्होंने Share Market छोड़ दिया। वो अब डब्बा ट्रेडिंग करने लगे हैं। डब्बा ट्रेडिंग के ट्रांजैक्शनल वॉल्यूम सातवें आसमान पर चढ़ गए हैं। रिटेल ट्रेडर सयाने सट्टेबाज कल Share Market में पैसा लुटा रहे थे, अब डब्बा ट्रेडिंग में लुटा रहे हैं। इनको घाटा कल भी हो रहा था, आज भी हो रहा है, कल भी होता रहेगा। लेकिन इन सट्टेबाजों को बचाने के चक्कर में सेबी ने पूरे मार्केट की लुटिया डुबो दी है जनाब। ये दिक्कत है। और महोदय, मैं बड़ा पॉइंट रेज करना चाहता हूं। सेबी का कहना था कि विदेशी निवेशक हेजिंग के जरिए बहुत पैसा कमा रहे हैं, तो विदेशी निवेशकों की हेजिंग कॉस्ट बढ़ा दी आपने इन कदमों के द्वारा। अब अगर विदेशी निवेशक भारत में पैसा नहीं कमा सकते, अगर भारत में पैसा कमाने देने से सेबी इनकार करती है, विदेशी निवेशकों के लिए नेगेटिव पॉलिसी बनाती है, तो आप मुझे बताइए, क्या विदेशी निवेशकों के पास विकल्पों का अभाव है?
भारत में ऐसा भैया हम कौन सा पहिए का आविष्कार कर रहे हैं जो किसी और मार्केट में नहीं है? आप मुझे बताइए, विदेशी निवेशकों को क्या पागल कुत्ते ने काटा है जो वो भारत में निवेश करें, ज्यादा कैपिटल गेन्स टैक्स दें, ज्यादा हेजिंग कॉस्ट दें, मुनाफा कमाएंगे तो सेबी ऐसे ऐसे कदम उठाएगी कि भविष्य में और मुनाफा कमाना असंभव हो जाएगा। जब ऐसी पॉलिसी बनाई जाती है महोदय, तो परिणाम आप देख लीजिए, गेहूं के साथ घुन भी पिस रहा है। आम निवेशक, सिंसियर निवेशक जो एसआईपी कटवाता है, बचत का पैसा लंबी अवधि के लिए Share Market में निवेश करता है, उसके शेयर्स तो फालतू में पिट गए। ये तो Dabba trading भी ना करेगा। वैसे Dabba trading कहने को लाभ है ना, तो वहां कैपिटल गेन्स टैक्स देना, ना वहां पर टर्नओवर टैक्सेस देना, ना भैया जी ये लॉट वॉट की दिक्कत है कि साहब लॉट्स की साइज तीन गुना कर दी, सारी टेंशन खत्म। रही बात ये कि सेबी कहती है कि साहब वो रेगुलेटेड नहीं है, तो भैया जी रेगुलेशन गए तेल लेने सट्टेबाज के हिसाब से। सट्टेबाज को जल्दी अमीर बनना है। और महोदय आज से नहीं, नब्बे के दशक में भी Dabba trading बहुत चला करती थी। फिर Dabba trading को कम करने के लिए ही लॉट साइजेस घटाए गए, ट्रांजैक्शंस को बढ़ाया गया, ऑप्शंस दिए गए, नए नए वीकली कॉन्ट्रैक्ट्स बनाए गए ताकि इनफॉर्मल ट्रेड्स फॉर्मल इकोनॉमी का हिस्सा बन सके। लेकिन अब सेबी उल्टे कदम उठा रही है, परिणाम स्वरूप हम सभी को नुकसान भुगतना पड़ रहा है। सेबी को यह सोचना होगा कि फ्री मार्केट डेवलप होना चाहिए। मार्केट में दो पार्टिसिपेंट होंगे, एक को प्रॉफिट होगा तो सामने दूसरे को लॉस भी होगा। अगर सेबी आर्टिफिशियल बैरियर क्रिएट करके उन लोगों को घाटे से बचाना चाहती है जो जल्दी ही एक दिन में अमीर बनना चाहते हैं, तो ऐसे लोग सेबी का साथ नहीं देंगे। भले ही सेबी इनके भले का कदम उठा रही है, ये तो सट्टेबाज है, ये मार्केट छोड़ के, सेबी को छोड़ के इनफॉर्मल Dabba trading करने लगेंगे। यही होता हुआ साफ साफ दिखाई दे रहा है। उम्मीद है सेबी सब कुछ लुटाने के बाद होश में नहीं आएगी। पहले ही जमीन पर होते हुए घटनाक्रम को पढ़ेगी और FNO ट्रांजैक्शंस को कम करने के कुठाराघाती कदमों को वापस लेगी। नहीं लेगी तो एक दो तीन चार पांच साल के बाद इनको भी समझ में आ जाएगा, जब एक्सचेंजेस से ज्यादा FNO ट्रेड टर्नओवर डब्बा ट्रेडिंग में होगा, निश्चित रूप से होगा। अगर एक्सचेंजेस में लोगों को गर्मी निकालने का मौका नहीं मिलेगा तो वो इनफॉर्मल मार्केट में जाएंगे महोदय, स्वाभाविक है। यहां मैं डब्बा ट्रेडिंग की कोई वकालत नहीं कर रहा हूं श्रीमंत, जमीनी वास्तविकता है, इससे आप चाहे तो मुंह मोड़ लीजिए, लेकिन ये मिटेगी तो नहीं। शुतुरमुर्ग की तरह रेत में सर गाड़ने से समस्याएं ना तो कभी समाधान को प्राप्त हुई हैं ना कभी होंगी। अभी भी मुझे उम्मीद है कि भारत सरकार सेबी मिलकर बद से बदतर होते हुए हालात को रोकेगी, सुधारात्मक सकारात्मक कदम उठाएगी। इसलिए मैं अभी भी इस गिरावट को खरीदारी का एक सुनहरा मौका समझता हूं। अपने क्लाइंट्स को लगातार रिकमेंडेशन दे रहा हूं, देता रहूंगा। आपसे करबद्ध निवेदन है, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, उस पर क्लिक करके अभी के अभी मेरा क्लाइंट बन जाइएगा महोदय।